पूर्व मंत्री कॉंग्रेस नेता सज्जन सिंग वर्मा चाहते हैं कि दादागीरी करके राहूल गांधी को कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनाया जाना चाहिए वर्मा का कहना है कि कॉंग्रेस को कंट्रोवर्सी से बचना है तो राहुल गांदी जैसे सशक्त हाथों में ही पार्टी की कमान देना चाहिए मुकल वासनी के जनरेटर है राहूल गांधी वहां से इन सब को करण्ड मिलता है जो असली जनरेटर है उसे ही कमान मिले हाई कमान मैं दादागिरी शब्द वापर रहा हूं लोग तंतर में दादागिरी नहीं चलती लेकिन हाई कमान को दादागिरी से निरने लेके राहूल जीजिक को डिकलेर कर देना चीए वह जाके फार्म भरे राहुल गांदी फार्म भरेंगे तो कोई दूसरा फार्म नहीं भरेगा इस तरह कि एधी कांट्रोरसी से बचना तो राहुल गांदी जैसे सशक्ता हातों में आपको कमान देना पड़ेगी यह नाम चल रहे हैं ना इ पुरुमंति सज्जन वर्वा ने पिएफाई बैन पर कहा जो भी आतंकी गद्विधिया करता है उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई होनी चाहिए भारत का सच्चा नागरिक आतंकवादी गद्विधियों का विरोध करेगा पिएफाई हो या भारत की फिजा में सामाजिक जहर घोलने वाले कोई भी संगठनों उन संगठनों पर बैन लगाना ही चाहिए भारत का सच्चा नागरिक हर उस आतंकवादी गद्विधियों का विरोध करेगा जो भारत को तोड़ने का काम करती है पिएफाई हो या इस भारत की फिजा में सामाजिक जहर घोलने का काम करती हो कोई साभी संगठन हो उन संगठनों पर बैन लगाया ही जाना चाहिए पिरोध करेंगर बारत काम करती है आज़ जो एंडिया प्रेमियर किल बेस्ट उनिवस्टी रबिंटनाथ तगो उनिवस्टी आप देख रहे हैं तखल्यूल आप